एक शांत राज्य, सुरक्षित राज्य पिछले पांच वर्षों में नंबर वन महिला अपराध में बन गया है। एक लाख नौ हजार महिला अपराध की घटनाएं पिछले चार वर्षों में, तैंतीस हजार महिलाओं के साथ दुष्कर्म की घटनाएं राजस्थान में, बाईस प्रतिशत देश की महिला दुष्कर्म की घटनाएं राजस्थान में। ये अपने आप में राजस्थान को नंबर वन महिला अपराध में बनाता है। और कुल मिलाकर लगभग दस लाख से ज्यादा आपराधिक घटनाओं को रजिस्टर किया गया। और प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि महिलाओं पर अपराध की घटनाओं पे राज्यों को कड़े कदम उठाने चाहिए और सोनिया जी और राहुल गांधी जी के आदेश पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने कड़े कदम उठाए और अपने ही एक मंत्री को बर्खास्त कर दिया। बर्खास्त इसलिए किया कि राजेंद्र गुढ़ा जी ने राजस्थान की हालात पर चिंता व्यक्त की कि दूसरे राज्यों को छोड़ के राजस्थान में जो महिलाओं के खिलाफ अपराध की घटनाएं बढ़ रही हैं उसकी चिंता की जाए, चर्चा की जाए। और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने राहुल गांधी जी, सोनिया गांधी जी के आदेश पर उसको ही बर्खास्त कर दिया। और उन्होंने क्या कहा राजेंद्र सिंह गुढ़ा जी ने कि विधानसभा में मैं सीएम से वन ऑन वन जवाब मांगूंगा। और बड़ी बात यह कही है, किसी और ने नहीं, जो साढ़े चार साल राजस्थान की सरकार में अशोक गहलोत जी की सरकार में मंत्री रहे, उन्होंने कहा प्रदेश में सीएम का इकबाल खत्म हो गया है। ये बहुत बड़ी बात है। एक जो आपका मंत्री साढ़े चार साल आपके साथ रहा, उन्होंने कहा राजस्थान में अराजकता का माहौल है, सीएम विधानसभा में आते हैं ना आते हैं ना जवाब देते हैं। और ये मैं नहीं कह रहा जी, ये राजस्थान में कांग्रेस के मंत्री ही अपने मुख्यमंत्री से सवाल खड़े करते हैं। एक मंत्री तो ये हैं जिन्होंने हिम्मत करके महिला अपराध पर कोई बात कही, दूसरे मंत्री जिनको उन्होंने शह दे रखी है और संरक्षण दे रखा है सोनिया जी राहुल जी के आदेश पर, जिनको बचाने का काम किया है अशोक गहलोत जी ने, वो शांति धारीवाल जी क्या कहते हैं? जब महिला के साथ बलात्कार की घटना हुई, अपराध की घटना हुई, तो उन्होंने कहा ये मर्दों का प्रदेश है और पूरे कांग्रेसी ठहाका मार के हंसते हैं, मंत्री और विधायक, और मजाक उड़ाते हैं। सोनिया जी, प्रियंका जी, राहुल जी, इस पे कोई जवाब नहीं देगा क्या कांग्रेस पार्टी का?